Hi twelfthies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं ताबिता और गाइस आज के इस वीडियो में हम अपना नया चैप्टर macroeconomics से स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है government budget and the economy. काफ़ी इंटरेस्टिंग चैप्टर है गाइस, इसको काफ़ी मतलब काफ़ी सारी चीज़ें जो आज आपको सीखने को मिलेंगी इस चैप्टर में, सो, इसे एंड तक ज़रूर देखना। और गाइस अगर चैनल पर फर्स्ट टाइम आ रहे हो और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करिए चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस करिए फॉर न्यू मोर वीडियोस। और आप अपने डाउट मेरे से youtube और इंस्टाग्राम पर मेरी आईडी Tabitamassey पर मैसेज करके पूछ सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं हम अपने चैप्टर की ओर। सो government budget होता क्या है? सबसे पहले तो ये गाइस, हमारे घर में जो बजट बनता है वो मम्मी बनाती है। अब मम्मी जो बजट बनाती है वो क्या बनाती है कि इस महीने में कहाँ कहाँ खर्च करने वाले हैं हम लोग पैसा, और कहाँ कहाँ से पापा से भाई से कहाँ से इनकम होने वाली है, और कहाँ हम खर्च करने वाले हैं, बहन कमा के लाने वाली है, भाई। तो इनकम भी लिखी होती है और एक्सपेंसेस भी लिखे होते हैं, यानी कि रिसीट भी लिखी है, एक्सपेंस भी लिखे हैं। हम उसे मम्मी का बजट कहते हैं जो मम्मी ने बनाया, और मम्मी उसमें से जोड़ भी लेती है पैसा, राइट। गवर्नमेंट भी गाइस इसी तरीके से बजट बनाती है, बट वो हमारे घर के खर्चों को नहीं, गवर्नमेंट अपने खर्चों को और अपनी इनकम को दिखाती है, तो उसे government budget कहते हैं। गवर्नमेंट एक पूरे Economy के लेवल पर बजट बनाती है, राइट। सो उसी को government budget कहा जाता है। So government budget is an annual statement, साल में एक बार बनता है, ये मंथ का नहीं बनाते हैं। हमारे घर में मंथली इनकम आती है तो हम मंथ का बनाते हैं, बट government budget क्योंकि साल भर का बनता है, बार बार government budget नहीं बनाती रहेगी, तो इसलिए साल का बजट बनाती है। Government budget is an annual statement showing item wise estimate. Item wise estimates होते हैं गाइस, इसमें अनुमान होते हैं कि कहाँ से हमें रिसीट आनी है और कहाँ हमें खर्चे करने हैं। <coughs> सॉरी, मीन्स कहाँ से हमें इनकम आनी है और कहाँ हमें खर्चे करने हैं, इसका अनुमान उसमें सारा लिखा होता है ड्यूरिंग अ फिस्कल ईयर, यानी कि एक साल का जो फिस्कल ईयर यानी कि जो हमारा फाइनेंशियल ईयर आ रहा है उस साल के सारे एक्सपेंसेस कहाँ कहाँ खर्च होने हैं हमारे, और सारी इनकम गवर्नमेंट अपने बजट में लिखती है। तो गवर्नमेंट को पता चल जाता है कि उसके कितने खर्चे होने वाले हैं और उसको कहाँ कहाँ से इनकम होने वाली है, तो उसके लिए वो पहले से प्रिपेयर रहती है। So government budget is an annual statement showing item wise estimates of receipt and expenditure during a fiscal year. So अब फिस्कल ईयर गाइस क्या होता है, अब आप लोगों को इतना तो पता है, फाइनेंशियल ईयर हम लोगों के लिए कॉमर्स स्टूडेंट के लिए ईयर स्टार्ट होता है 1 अप्रैल से और एंड होता है 31 मार्च। कैलेंडर ईयर तो हम भूल ही चुके हैं, जनवरी से दिसंबर वाला। अब हमारे लिए ईयर कब से स्टार्ट होता है, अप्रैल से मार्च में। अब गवर्नमेंट कब बजट पेश करती है, तो गाइस देखो जो बजट पेश किया जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट भी करती है, स्टेट गवर्नमेंट भी करती है, बट जो हमारी बुक में पढ़ाई है वो सेंट्रल गवर्नमेंट जो बजट पेश करती है उसे यूनियन बजट कहते हैं।
तो हमें इसके बारे में पढ़ना है जो सेंट्रल government budget पेश करती है। तो वो कब करती है? First day of the February month, यानी कि फरवरी में करा जाता है फर्स्ट डे पर। और कौन प्रेजेंट करता है? सो, हमारे फाइनेंस मिनिस्टर पेश करते हैं बजट को। सो, आपके एमसीक्यूज में ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, इसलिए याद रखना है और आपको पता होना चाहिए नॉलेज के लिए भी ये, राइट। सो ये तो था हमारे बजट के बारे में। अब बजट लाने का मकसद क्या होता है, क्या Objective होते हैं, क्या उद्देश्य है हमारा बजट को लाने का, बजट हम क्यों बनाते हैं? तो सबसे पहला जो गाइस Objective होता है वो होता है रीएलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज, यानी कि गवर्नमेंट अपने रिसोर्सेज को रीएलोकेट करती है। रीएलोकेट मतलब सही जगह पर दोबारा से उनको लगाया जाता है। तो इसमें सबसे पहले गवर्नमेंट जो एक्शन लेती है वो लेती है टैक्स कंसेशन एंड सब्सिडीज का। अब tax tax concession and subsidies में क्या करती है गवर्नमेंट कि भाई कौन कौन सी ऐसी कंपनीज है जहाँ पे हमें टैक्स में आ, कटौती करने की ज़रूरत है या टैक्स जहाँ पर लगाने की ज़रूरत है, और सब्सिडीज़ किन किन कौन कौन सी कंपनी है जहाँ पे हमें सब्सिडीज़ देनी है, राइट right, जैसे एग्रीकल्चर सेक्टर में हम इलेक्ट्रिसिटी में सब्सिडीज़ देते हैं। और टैक्स हम सबसे ज़्यादा किस पर लगाते हैं? जो हार्मफुल प्रोडक्ट्स होते हैं लाइक लिकर पे, दरा आ, क्या कहते हैं उसे, शराब एंड दारू एंड ऑल पे, सिगरेट पे, इन सब पे टैक्सेस ज़्यादा लगाए जाते हैं। अब गवर्नमेंट एक तो इसको एलोकेट करती है कि भाई देख लें किस पर कितना लगाना है। दूसरा, directly producing goods and services. तो directly producing goods and services में बेसिकली गाइस वो गुड्स आते हैं जो गवर्नमेंट प्रोड्यूस करती है या फिर पब्लिक गुड्स इसमें इंक्लूड करे जाते हैं। सो पब्लिक गुड्स कौन से होते हैं? जो पब्लिक के लिए होते हैं, जिस पर किसी एक पर्सन का हक नहीं होता। ये क्वेश्चन गाइस आपके एमसीक्यू cbse सैंपल पेपर में भी आया है कि पब्लिक गुड्स जो होते हैं वो कौन से राइवलस होते हैं। राइवलस मतलब जिन पर लड़ाई करी जा सकती है। तो नहीं गाइस, जैसे अब पार्क अगर पब्लिक गुड्स है तो इस पर हम नहीं लड़ सकते कि वो पार्क मेरा है या आपका है, वो एक ऐसा गुड्स है जिस पर सबका अधिकार है, ठीक है। नॉन एक्सक्लूडेबल, हम इसको किसी को एक्सक्लूड भी नहीं कर सकते, भाई तू नहीं आएगा पार्क में, तू नहीं खेलेगा, तो वो चीज़ हम नहीं कर सकते, सबका इसमें समान अधिकार होता है। सो गवर्नमेंट जो है direct producing goods and services, कई सर्विसेज जो गवर्नमेंट सबके लिए करती है वो उसमें कोई भेदभाव नहीं होता है। तो गवर्नमेंट उसमें भी रीएलोकेशन करती है कि भाई कहाँ पैसा कितना उसे लगाना है, ठीक है। तो गवर्नमेंट उस पर देखभाल करती है। अब इसको रीएलोकेट किया जाता है, तो पहला Objective तो रिसोर्सेज का रीएलोकेशन था। Second, reducing income inequality and wealth. अब यहाँ पे गवर्नमेंट क्या कर रही है, इनकम इनइक्वालिटी एंड वेल्थ को कम कर रही है, यानी कि किसी की इनकम बहुत ज़्यादा है, किसी पर्सन की इनकम जो इसके पास तो बहुत ज़्यादा डॉलर्स बहुत पैसा आ रहा है और बेचारे इसके पास ये उदास बैठा है, इसके पास कोई पैसा नहीं आ रहा है, ठीक है। तो गवर्नमेंट क्या करेगी, इसके ऊपर टैक्सेस लगाएगी और इसको सब्सिडीज देगी ताकि इसको सारी चीज़ें मिल सके, लाइक फ्री एजुकेशन, राशन मिल सके, तो ये सारी चीज़ें गवर्नमेंट कैसे करती है? Reducing inequality in income and wealth में अमीरों पर, रिच पीपल पर ज़्यादा टैक्स लगाया जाता है और उनसे कमाई हुई टैक्स को, उनसे कमाया हुआ टैक्स जो है इनकम है गवर्नमेंट के लिए, और वो फिर जो हमारे वीकर सेक्शन है, पॉवर्टी लाइन से नीचे लोग हैं, जो गरीब लोग हैं, उनकी हेल्प में लगाया जाता है। तो उनको सब्सिडीज़ दी जाती है, चाहे वो गैस सिलेंडर में दी जाए या फिर राशन वगैरह में दी जाए। तो ये चीज़ इसमें, इस पर भी एमसीक्यू आ रखा है गाइस कि गवर्नमेंट कैसे इनकम इनइक्वालिटी को दूर करती है, तो टैक्स में चेंजेस करके, ठीक है, टैक्स अमीरों पर लगा के और गरीबों को उनकी सब्सिडीज दे के, इस तरीके से। थर्ड हमारा क्या Objective होता है गाइस, क्यों बजट लाया जाता है? तो उसमें इकोनॉमिक स्टेबिलिटी। अब भाई देश की स्टेबिलिटी के लिए बजट क्या करेगा? तो देखो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी में हमारा इन्फ्लेशन भी आ सकता है जैसे महंगाई, और डिफ्लेशन भी आ सकता है जैसे मंदी। तो गवर्नमेंट जब महंगाई चल रही होती है तो अपने खर्चों को थोड़ा कम कर देती है ताकि Economy में ज़्यादा पैसा ना आए और लोग अपने खर्चे कम करें, क्योंकि डिमांड ज़्यादा होती है और सप्लाई कम होती है तो चीज़ें महंगी हो जाती हैं, इन्फ्लेशन आ जाता है, तो गवर्नमेंट उसको रोकती है। और अगर मंदी चल रही होती है तो गवर्नमेंट खर्चे ज़्यादा करती है ताकि लोगों के पास पैसा आए और उनसे इनकम बनेगी लोगों की, तो वो डिमांड ज़्यादा करेंगे। सो गवर्नमेंट इकोनॉमिक स्टेबिलिटी भी करती है, किसमें? बजट में, क्योंकि गवर्नमेंट में बजट में गवर्नमेंट अपने खर्चे भी लेके आती है कि जो उसने Economy पे करने हैं और कहाँ से वो कमा सकती है, कौन-कौन सी उसको इनकम होनी है टैक्स के रूप में, नॉन टैक्स के रूप में, उस पर भी ध्यान देती है। तो वो कैसे इकोनॉमिक स्टेबिलिटी में भी हेल्प करता है। Fourth guys, management of public enterprise. अब पब्लिक एंटरप्राइजेस कौन से होते हैं जो ऑफकोर्स गवर्नमेंट हैंडल करके चल रही है, जैसे कि हमारा रेलवे, पोस्ट ऑफिस, ये सारी चीज़ें जो गवर्नमेंट हैंडल करके चल रही है, और इसको नेचुरल मोनोपोलीज भी कहा जाता है, जिसका कोई कॉम्पिटिटर नहीं है और हमें बहुत सस्ते दामों में चीज़ मिलती है, that is called natural monopolies. यानी कि उसका मोनोपोली है उस मार्केट में, एक ही बंदा है जो उस काम को कर रहा है और कोई नहीं कर रहा है। अब इलेक्ट्रिसिटी है, हमें पता है ये अब प्राइवेट हो चुकी है, लेकिन जब गवर्नमेंट की थी तो एक ही जगह से इलेक्ट्रिसिटी आ रही थी, दैट इज कॉल्ड मोनोपोली, ठीक है। इसमें हम दो या तीन जगह से, भैया तेरे से कनेक्शन अच्छा नहीं लग रहा, चल दूसरे बंदे से ले ले, वो नहीं हो सकता। मोनोपोली मार्केट क्या होती है, जहाँ पे सिर्फ एक सेलर होता है। तो यहाँ पर गवर्नमेंट नेचुरल मोनोपोली में होती है कि गवर्नमेंट ही सिर्फ उन चीज़ों को ऊपर देखभाल कर रही है, उन्हें प्रोड्यूस कर रही है। तो गवर्नमेंट उन चीज़ों पर भी मैनेज करके चलती है कि कहाँ उन्हें ज़्यादा पैसा लगाने की ज़रूरत है, कौन से उनके एंटरप्राइजेज है जहाँ पर उन्हें इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है, तो उस पर भी देखा जाता है बजट में कि कहाँ कहाँ खर्चा उन्हें करना है। इसके बाद आती है guys economic growth. Economic growth में क्या होता है कि अब हमें अपने देश को ग्रोथ देनी है, राइट, जिसमें हम लोग बेसिकली ग्रोथ कैसे देते हैं, अपने जीडीपी को इंक्रीज करके, यानी कि हमारे देश में चीज़ें प्रोडक्शन जो है गुड्स एंड सर्विसेज का वो ज़्यादा से ज़्यादा और हमारे देश में ग्रोथ हो। तो गवर्नमेंट इसमें भी डिफरेंट डिफरेंट स्कीम लेके आती है कि किस तरीके से हम लोग अपने जो एंटरप्राइजेज हैं उनको सब्सिडीज़ दे सकते हैं ताकि वो ज़्यादा चीज़ें प्रोड्यूस करें। और जहाँ पे हमें लगता है कि ये हार्मफुल प्रोडक्ट, जैसे कि मैंने आपको बताया शराब का या फिर सिगरेट का, उन पर ज़्यादा टैक्स लगाए जाते हैं। सो इकोनॉमिक ग्रोथ में गवर्नमेंट जो होती है, हमारी Economy की जो प्रोड्यूसिंग यूनिट्स हैं, जो चीज़ों को बना रही हैं, उनको बेनिफिट्स देती है ताकि वो दे-, देश में और ज़्यादा चीज़ों का प्रोडक्शन करे। उसके बाद आता है गाइस रिड्यूसिंग रीजनल डिस्पैरिटी। अब गवर्नमेंट अपने बजट में लेके आती है कि भाई हमें पता है कि भाई दिल्ली फिर भी डेवलप हो रहा है, दिल्ली में बहुत सारे अच्छे स्कूल्स हैं, सब कुछ एज आ मतलब काफ़ी सारी फैसिलिटीज़ है, लेकिन जब हम किसी गांव में जाते हैं जहाँ पे फैसिलिटीज़ नहीं होती तो गवर्नमेंट अपने बजट में लेके आती है कि भाई उन्हें भी हमें क्या करना है, डेवलप करना है। तो कैसे करें, वहाँ पे फैक्ट्रीज होनी चाहिए, वहाँ रोड होनी चाहिए, वहाँ इलेक्ट्रिसिटी होनी चाहिए, वहाँ बैंक होना चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा होना चाहिए वहाँ का। तो गवर्नमेंट अपने बजट में लेके आती है कि भाई यहाँ हमें बैकवर्ड सेक्शन है, यहाँ पे बैकवर्ड एरिया है, इसे हमें इम्प्रूव करना है। तो वो कब लेके आती है, बजट में, कि ताकि हमारा जो रीजनल डिस्पैरिटी है उसको दूर किया जा सके, यानी कि रीजनल वाइज, क्षेत्र वाइज जो भेदभाव है, कमी है, एक जगह में बहुत लोअर डाउन है, एक जगह डेवलप है, उसको दूर करना वो इसमें करती है। सो गवर्नमेंट का जो भी बजट होता है कि उसने कौन से खर्चे करने हैं, कहाँ से उसको इनकम होनी है, तो ये सारे मेन मुद्दे होते हैं गाइज। इन सब के ऊपर काम करना गवर्नमेंट का मेन एम रहता है कि भाई हमें ये ये चीज़ें अपने देश के लिए करनी है, इसलिए गवर्नमेंट जो बजट लेके आती है इन सारी चीज़ों को ध्यान में रख कर लेके आती है। तो आपको गाइज ये याद कैसे करना है, सबसे पहले मैं आपको याद करने का तरीका बताऊंगी कि आपको ये याद कैसे करना है। तो पहली चीज़ जो आपको याद करनी है, इकोनॉमिक वाइज गवर्नमेंट हम लोगों के लिए क्या करती है, दैट इज इकोनॉमिक स्टेबिलिटी लेके आती है, इकोनॉमिक ग्रोथ लेके आती है, ठीक है। अब इसके बाद गवर्नमेंट मैनेज करके चलती है अपने पब्लिक एंटरप्राइज। गवर्नमेंट ने तीन काम क्या करे, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी, इकोनॉमिक ग्रोथ और अपने सेक्टर को, अपने पब्लिक सेक्टर को मैनेज किया। तो तीन चीज़ें तो गवर्नमेंट ने इकोनॉमिक वाइज करी, ठीक है। तीन चीज़ें आपको आर के नाम से याद रखनी है, R for reallocation of resources, R for reducing income and inequality and R for reducing regional disparity. तो तीन तो आर से आपको याद रखने हैं और तीन इकोनॉमिक लेवल के काम याद रखने हैं, economic stability, economic growth and management of public government के एंटरप्राइजेस को। इस तरीके से आप इसे बहुत आसानी से याद कर सकते हो, three R plus three economic activities, ठीक है। आई होप गाइज आपको ये वीडियो समझ आई होगी और अगर समझ आई है तो लाइक करे बिना बिल्कुल नहीं जाना। और बस, और अगर कोई भी डाउट हो तो इंस्टाग्राम पर आप लोग मुझसे पूछ सकते हैं, आईडी है Tabitamassey. Thank you.